नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकुर और बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में मैं आपको किसी भी कवि या लेखक के जीवन परिचय लिखने का सही तरीका बताऊंगा, जिससे आप लोगों को आपके बोर्ड एग्ज़ाम में पूरे मार्क्स मिलें। क्योंकि देखा जाता है हर बार क्लास टेंथ और ट्वेल्थ दोनों में किसी कवि और जीवन का जीवन परिचय लिखने के लिए ज़रूर आता है। तो बहुत से लोग इसका लिखने का सही तरीका नहीं अपनाते हैं और वो बहुत ही कम नंबर पा जाते हैं। तो जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, इस तरीके से अगर आप लिखेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट नंबर मिलेगा। तो बने रहना हमारी इस वीडियो में अंत तक, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को कर देना लाइक, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि आपके पेपर में दो क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। एक होगा कवि का जीवन परिचय और दूसरा है लेखक का जीवन परिचय। यानी कि तीन तीन नंबर के दो क्वेश्चन मिलेंगे और जीवन परिचय से आपको टोटल छः नंबर आना है। और इस तरीके से अगर आप लिखते हैं तो आपको छः नंबर आसानी से मिल जाएंगे। और आपके जो प्रश्न पत्र है उसमें बोला जाता है कि किसी निम्नलिखित में किसी एक कवि या लेखक का संक्षिप्त जीवन परिचय दीजिए। संक्षिप्त का मतलब समझते हैं? संक्षिप्त का मतलब होता है कि एक पेज से ज़्यादा ना हो। बहुत से लोग सोचते हैं कि कम लिखेंगे कम नंबर मिलेगा तो वो दो तीन पेज लिख डालते हैं, पर ये पूरा मेथड गलत है। अगर आप इसमें एक भी पेज अच्छे से लिखते हैं तो आपको छः में से छः नंबर मिलने ही मिलने हैं। तो देखते हैं कौन सा तरीका है। तो सबसे पहले आपको जब भी अपने पेपर में जीवन परिचय लिखना प्रारंभ करें तो नए पेज से प्रारंभ करें। जैसे कि आपका इतना नीचे पेज वेज बाकी है तभी इसे आपको पूरा छोड़ देना है और आपको नए पेज पर आ जाना है और नए सिरे से आपको अपने जो जीवन परिचय है उसकी शुरुआत करनी है। तो सबसे पहले तो पेपर में आपको डालना है ऊपर प्रश्नोत्तरांक, और प्रश्नोत्तरांक के बाद सेकंड नंबर पर आपको डाल देना है जीवन परिचय, और हो सके तो इसके नीचे अंडरलाइन भी कर देना है क्योंकि अंडरलाइन जब रहता है तो बहुत और भी अट्रैक्टिव लगता है। <clears throat> और उसके बाद नीचे आएंगे तो एक लाइन बीच की छोड़ देनी है आपको, और अगर लाइन आप खींचते हैं बीच में तो आपको दो लाइन छोड़ देनी है। और लाइन छोड़ने के बाद यहाँ पर आपको जिस कवि या लेखक का आपको जीवन परिचय लिखना है आपको उसका नाम काली पेन से डाल देना है। जैसे मुझे लिखना है जयशंकर प्रसाद का, मान लीजिए, तो मैंने यहाँ पर जयशंकर प्रसाद डाल दिया। इसके बाद यहाँ पर अपनी राइट साइड में जन्म, मृत्यु, जन्म स्थान और दो रचनाएं आपको इतना लिख देना है। जब इतना आप लिख देंगे और अगर ये आपका इतना सही रहेगा तो जो आपका परीक्षक होगा, जो आपकी कॉपी को चेक कर रहा है, उसे पता लग जाएगा कि हाँ इस बच्चे को ये सब पूरा आता है, तभी इसने इसे शॉर्ट में लिखा है, नहीं तो ये और भी मेथड अपना सकता था। तो इतना लिखेंगे तो आपके टीचर को आपकी योग्यता पता चल जाएगी और समझ लीजिए आपके चार नंबर यहीं से फिक्स हो जाएंगे। और फिर नीचे आना है आपको, इतना लिखने के बाद और भी आपको लिखना है ताकि आपका एक पेज पूरा भर जाए।
यहाँ पर आपको फिर नीचे आना है और लेफ़्ट साइड में डाल देना है जीवन परिचय स्केच से। और उसके बाद बहुत से लोग डालते हैं जीवन परिचय, फिर लिखेंगे जयशंकर प्रसाद का जन्म सन इतने में यहाँ पर काशी वाराणसी में हुआ था। तो इस तरह से बिल्कुल नहीं लिखना है, क्योंकि इस तरह से आप लिखेंगे तो आपका एक पेज भरना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको डालना है सबसे पहले क्या, जीवन परिचय, और उसके बाद यहाँ पर लिखना है ये आपको जयशंकर प्रसाद के जीवन परिचय में ही नहीं बल्कि जितने भी आपको कवि और लेखक के जीवन परिचय लिखने को मिलता है, आपको वन टू ऑल सभी के जीवन परिचय में इसे फॉलो करना है। तो इसको फॉलो कैसे करना है, सबसे पहले आपको जितनी लाइन मैं आपको बता रहा हूँ इतना आपको सब में लिखना है। आपको जीवन परिचय लिखना है, फिर हिंदी नीचे लिखना है हिंदी साहित्य आकाश के सूर्य, फिर डैश हिंदी साहित्य की हिंदी साहित्य की पीयूषमयी धारा को प्रवाहित करने वाले, फिर यहाँ पर डैश, फिर सुप्रसिद्ध कवि व लेखक। कवि व लेखक लिखेंगे तो इसका मतलब है कि कवि और लेखक भी हो सकते हैं या केवल कवि और केवल लेखक भी हो सकते हैं। तो कवि व लेखक, और फिर नीचे आना है, फिर लिखना है इसके बाद जयशंकर प्रसाद का जन्म। यानी कि देखिए इतना आप लिखेंगे, सबसे पहले लिखेंगे हिंदी साहित्य आकाश के सूर्य, फिर हिंदी साहित्य की पीयूषमयी धारा को प्रवाहित करने वाले सुप्रसिद्ध कवि व लेखक। इतना लिखेंगे तो ऑलरेडी आपकी तीन लाइन भर चुकी है, समझ गए। फिर आपको लिखना है जयशंकर प्रसाद का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में, अठारह सौ नवासी ईस्वी में काशी वाराणसी में देवी प्रसाद साहू जी के घर में हुआ था। मतलब पूरी आपको कहानी कथा यहाँ पर लिख देनी है। और इतना लिखने के बाद नीचे आपको लिखना है कि इन्होंने अपनी रचनाओं में, अगर ये कवि हैं तो यहाँ पर रस, छंद और अलंकार तीनों रहेगा, और अगर केवल ये कवि नहीं है, केवल लेखक हैं, तो यहाँ पर अलंकार केवल रहेगा। यानी इन्होंने अपनी रचनाओं में रस, छंद और अलंकार का भरपूर प्रयोग किया है। इन्होंने अध्ययन अध्यापन करते हुए निम्न कहानियाँ व कविताएँ लिखी। अब इतना लिखेंगे तो इतने में आपका सबसे पहले हो गया जीवन परिचय, और इतना लिखना है आपको। और इसके बाद जब लिखी यहाँ तक लिख देंगे, फिर आप, आपको नीचे लिखना है उसके सरस्वती की काया पुत्र सन, सन कितने, जितने में मतलब कि उसका मृत्यु हो गई होगी। अगर सन नहीं पता है तो आपको किसी मतलब कि जहाँ पर वो उनकी मृत्यु हुई थी उसका आपको स्थान डाल देना है या सन डाल देना है, कोई भी डाल सकते हैं। सरस्वती का यह पुत्र सन इतने इतने में पंचतत्व में विलीन हो गया। और इसके बाद दो रचनाएं लिखने को मांगता है, तो यहाँ पर लिखना है जयशंकर प्रसाद की रचनाएं निम्न हैं, निम्नवत हैं, और यहाँ पर आपको किसी दो रचनाओं को लिख देना है। इतना अगर आप लिखेंगे तो ऑलरेडी आपका एक जो पेज है भर जाएगा, क्योंकि देखिए जितना मैंने आपको तरीका बताया, एक दो तीन चार पाँच छः, और फिर इधर सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, और इधर बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस। अब देखिए यहाँ पर बहुत ही मैंने आपको कथा कहानी नहीं बताई, मेरे में चौबीस है तो आपकी जो कॉपी है उसमें बारह पन बारह जो ले वो है लाइनें हैं, बारह लाइन तो इसी से भर जाएगा और बारह लाइन तो आप कथा कहानी लिखकर भर ही देंगे। तो इतना मतलब कि अच्छा से आप लिख देंगे, आपका जो जीवन परिचय है वो एक्टिव रहेगा। तो आपका जो एग्जामिनर है, जो आपका आपकी कॉपी को जांच रहा है, टेस्ट कर रहा है, वो आपको पूरे मार्क्स ज़रूर देगा। सबसे पहले आपको ऊपर जीवन परिचय डालना है, फिर कवि या लेखक का नाम, फिर जन्म मृत्यु जन्म स्थान रचनाएँ, और फिर जीवन परिचय डालना है, और फिर ये चार पांच लाइन इसको आपको ज़रूर लिखना है। यहीं से वो आपके प्रति आकर्षित होगा और आपको पूरे नंबर देगा। और फिर लास्ट में चार पांच लाइनें, और फिर सरस्वती का यह पुत्र, ये नहीं लिखना है आपको कि इनकी मृत्यु सन इतने में हुई, इतना लिखेंगे तो ये बुरा लगता है थोड़ा सा। तो सरस्वती का यह पुत्र सन इतने इतने में पंचतत्वों में विलीन हो गया। जितना मैंने आपको अभी मेथड बताया, अगर आप इसको देख कर या इसको समझ कर आप अपने बोर्ड एग्ज़ाम में जीवन परिचय लिखते हैं, हंड्रेड परसेंट गारंटी है एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। बस आपका ऊपर की जो चार पांच लाइन है, जन्म मृत्यु जन्म स्थान और रचनाएं, ये चार लाइन आपकी सही होनी चाहिए, पूरा शत प्रतिशत नंबर आपको मिल जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही था। कैसी लगी वीडियो और ये ट्रिक हमारी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो मैं मिलूंगा आपको किसी इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.